आज रविवार का दिन है और मेरा मन कर रहा है कि मैं एक कहानी सुनाऊं आपको, जो मेरे दिल के बहुत ही करीब है। चलिए, कहानी कुछ यूँ शुरू होती है। एक बूढ़े पिता अपने डेथ बेड पर होते हैं और अपने बेटे को बुलाते हैं। कहते कि बेटा आ, मेरे आखिरी के दिन है, मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हें कुछ गिफ्ट दूँ। तो वो अपने पिता की घड़ी देते हैं जो काफ़ी साल पुरानी होती है, और उसे देने से पहले कहते हैं कि बेटा मैं चाहता हूँ कि तुम इसकी वैल्यू का पता करके आओ कि कितने पैसों की बिकेगी। तो बेटा घड़ी लेता है और पास ही किसी घड़ी साज के पास जाता है और वहाँ से उसकी कीमत का पता करके अपने पिता के पास आता है। तो घर लौटने पर वो बताता है कि पिताजी ये छः सौ रुपये की बिक रही है। तो पिताजी उसको एक बार फिर से भेजते हैं कॉफ़ी शॉप में, जाओ और कॉफ़ी शॉप में पता करके आओ कि इसकी कीमत कितनी है। तो वहाँ पर उसको तीन सौ रुपये मिलते हैं। वो लड़का वापस आता है अपने पिता के पास और बोलता है कि इसके मुझे तीन सौ रुपये मिले हैं। अब इस बार जो है पिताजी उसको एक म्यूज़ियम में भेजते हैं कि जाओ और उस म्यूज़ियम में पता करके आओ कि ये घड़ी कितने की बिकेगी। इस बार ये घड़ी एक लाख रुपए की बिकी। अब लड़का आता है दौड़ा दौड़ा और अपने पिता को बताते हैं कि पिताजी पिताजी इस बार तो ये एक लाख रुपए की बिकी। तो कहानी का मतलब कुछ यूँ था कि पिता उसको अपनी खुद की वैल्यू समझाना चाह रहे थे कि आपकी कीमत वही जान सकते हैं जो पारखी होंगे। अपने आप को कभी भी ऐसी जगह पे ना रखें जहाँ पर आपकी वैल्यू ना हो रही हो। आप अगर ऐसी स्थिति में अपने आप को पाते तो वहाँ से निकल जाइए। आपकी कदर वही कर सकते हैं जो आपकी वैल्यू को समझेंगे। तो पिता बस इतना समझाना चाह रहे थे कि अपनी खुद की वैल्यू को कभी डाउन ना करो। आपकी परख जोहरी कर सकता है, एक हीरे की परख जोहरी ही कर सकता है।